Welcome back to geography Sindhu study points में एक बार फिर से आपका स्वागत है। और आज जो हम टॉपिक लेके आए हैं वो बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि उसमें से हर साल क्वेश्चंस आता ही आता है। तो वो जो टॉपिक है वो हमारा टॉपिक है उत्तर प्रदेश के वन्य जीव अभयारण्य के साथ साथ हम लोग देखेंगे कि उत्तर प्रदेश में आर्द्र भूमि जो हमारी मतलब आर्द्र भूमि जो सीमित करी गई है, कौन कौन सी आर्द्र भूमि के जो क्षेत्र हैं वो हैं। फिर हम लोग पक्षी विहारों को देखेंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं अपना वन्य जीव बिहार उत्तर प्रदेश में कितने हैं। अगर हम राष्ट्रीय उद्यान की बात करते हैं तो भारत उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय उद्यान दुधवा राष्ट्रीय उद्यान है जो एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है। उसके बाद हम बात करते हैं कि अगर हम संरक्षित राष्ट्रीय उद्यानों की बात करते हैं, सिर्फ और सिर्फ उत्तर प्रदेश के बारे में, स्टेट के बारे में यहाँ पे बात हो रही है, तो वो हमारे कितने हैं, वो हमारे हैं इलेवन है, यानी कि ग्यारह राष्ट्रीय जीव वन्य जीव बिहार हैं, ग्यारह ही हमारे पक्षी बिहार हैं और आठ हमारे क्या है, आर्द्र संरक्षित क्षेत्र हैं, यानी कि आर्द्र भूमि संरक्षित क्षेत्र हैं, जो हम वीडियो के लास्ट में हम देखेंगे, यानी कि वो कितने हैं, आठ हैं। तो हम बात करते हैं अपने पक्षी यानी कि हमारे वन्यजीव अभयारण्यों के बारे में, यानी कि उत्तर प्रदेश के वन्यजीव अभयारण्य। तो उत्तर प्रदेश के जो वन्यजीव अभयारण्य है, हमारी स्टार्टिंग होती है कि उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना वन्यजीव अभयारण्य कौन सा है। ये क्वेश्चंस आपसे बार बार रिपीट होते हैं, कहीं ना कहीं किसी ना किसी उसमें तुमसे बार बार ये क्वेश्चंस रिपीट ही होते हैं, ठीक है। तो चन्द्र प्रभा वन्यजीव बिहार है। अगर हम इसकी स्थापना की बात करते हैं कि इसकी स्थापना कब हुई थी, तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्तानवे में हुई थी, यानी कि 1957 में इसकी स्थापना हो गई थी। और कहाँ पे हुई थी भाई, कहाँ पे है ये, अगर इसकी बात करते हैं, यानी कि चन्द्र प्रभा वन्यजीव बिहार कहाँ पर है, उन्नीस सौ सत्तानवे में चंदौली में बना था। कहाँ पर है ये, चंदौली में है। अगर हम एरिया की बात करते हैं भाई, अब देखो ये क्वेश्चन आ जाता है कि चन्द्र प्रभा वन्यजीव बिहार कहाँ पर है, ठीक है, तो वो चंदौली में है। अब चलो चंदौली की बात आ जाती है कि ये चंदौली में है। अब पूछ लेते हैं कि भाई ये एरिया में मतलब कितने एरिया इसने कवर करा हुआ है, ठीक है, तो ये 78 किलोमीटर स्क्वायर इसका एरिया हो गया हमारा। अच्छा, और इसमें अब कौन कौन से वन्य जीव पाए जाते हैं भाई, उससे भी तो क्वेश्चन उठता उठ सकता है। यानी कि अगर हम क्वेश्चन की बारीकी, अगर क्वेश्चंस की डेप्थ में अगर हम जाते हैं तो डेप्थ में अगर पूछता है तो भैया चिकारा इसमें मिलेगा, सांभर इसमें मिलेगा, भालू मिलेगा, तेंदुआ मिलेगा और पक्षी भी इसमें मिलेंगे। इसमें इतने प्रकार की वैरायटियां पाई जाती हैं। किसमें, हमारे चन्द्र प्रभा वन्यजीव बिहार में, जो कहाँ पर है, उन्नीस सौ सत्तानवे में बना था, उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना वन्यजीव अभयारण्य है, ठीक है। पहला हमारा ये हो जाता है, हमने ग्यारह की बात करनी है। अब हम देखते हैं हमारा सेकंड नंबर पे हमारा कौन सा आता है, हमारा दूसरा नंबर, किधर से भी किधर को भी सेकंड नंबर दे दो, फर्स्ट नंबर दे दो, इट्स योर चॉइस, ठीक है।
अब हम देखते हैं हमारा Kishanpur है वन्यजीव बिहार है, ये इसकी स्थापना कब हुई थी भाई? इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में इसकी स्थापना हो गई थी, ठीक है। बहत्तर में कहाँ पर है ये, ये कहाँ पर है, यानी कि कौन से Kishanpur वन्यजीव बिहार कहाँ पर है? ये है हमारा लखीमपुर खीरी में है। ये कितने एरिया को कवर करता है? ये एरिया को कवर करता है दो सौ सत्ताईस किलोमीटर के एरिया को कवर करता है। इसमें चीता, तेंदुआ और हिरन पाए जाते हैं। वेरी गुड। अगर हम अब बात करते हैं अपने कौन से पॉइंट्स पे आते हैं, हम तीसरे पॉइंट्स पे आते हैं। कतरनिया घाट वन्य जीव बिहार, कतरनिया घाट वन्यजीव बिहार कहाँ पर, कब स्थापित हुआ था? ये उन्नीस सौ छिहत्तर में स्थापित हुआ था। और ये कहाँ पर है? बहराइच में है। ये कहाँ पर है? ये हमारा, ये बहराइच में आएगा। कहाँ पे आएगा? ये बहराइच में आएगा। ये कितने एरिया को घेरता है? ये चार हजार पॉइंट जीरो नाइन किलोमीटर स्क्वायर के एरिया को घेरता है। इसमें दुर्लभ मैदानी जीव पाए जाते हैं। ये क्यों इंपॉर्टेंट है? ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें दुर्लभ मैदानी जीवों की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है इसमें? दुर्लभ मैदानी जीवों की इसमें बात हो रही है, ठीक है। अब हम देख लेते हैं अपनी चौथे नंबर का हमारा वन्यजीव आवरण कौन सा है। ये चौथे नंबर का वन्यजीव आवरण जो है बच्चा पार्टी, ये जो क्वेश्चंस होते हैं, ये जो हमारे वन्यजीव आवरण है, ये मोस्टली आपको हर एग्जाम में upsc के लेवल में देख लो, पीसीएस के लेवल में देख लो, किसी भी लेवल में आप चले जाओ, वहां पे आपको ये क्वेश्चंस हंड्रेड परसेंट, ये गारंटी है मेरी कि इसमें से एक क्वेश्चंस आपको एक नंबर का क्वेश्चंस मिलेगा ही मिलेगा। क्वेश्चंस छोड़ना नहीं है। और इससे पूछ लेगा, एरिया पूछ लेगा, इसमें कौन से पाए जाते हैं वो पूछ लेगा, इसकी स्थापना पूछ लेगा, बड़ा है या छोटा है ये पूछ लेगा, कौन से स्टेट पे है ये पूछ लेगा, और क्या पूछेगा, ये पूछ लेगा कि कौन सी सीमा पर है ये। तो ये इनकी बारीकी सी बारीकी देखना, ठीक है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को आप लोग लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन का बटन दबाइएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में मेरी वीडियो को आप शेयर करिएगा और मुझे कमेंट्स करके बताइएगा, ठीक है। अब हम देखते हैं रानीपुर वन्यजीव बिहार। रानीपुर वन्यजीव बिहार ये कहाँ का है? ये चित्रकूट और बांदा की सीमा पर है। और कब बना था? ये हमारा बना था नाइनटीन सेवेंटी सेवन में बना था। कहाँ पे? चित्रकूट और बांदा की सीमा पर स्थापित है। इसके एरिया की बात करते हैं हम तो दो सौ तीस किलोमीटर इसके स्क्वायर एरिया को घेरे हुआ है और इसमें कैसे, इसमें विभिन्न प्रकार के जीव पाए जाते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं। आगे है हमारा महावीर स्वामी, कौन सा है हमारा? महावीर स्वामी वन्य जीव बिहार उन्नीस सौ सतहत्तर में ललितपुर में बनाए स्थापित किया गया था। यानी कि महावीर स्वामी वन्यजीव बिहार उन्नीस सौ सतहत्तर ललितपुर में बनाया गया था। थ्री पॉइंट फोर किलोमीटर एरिया को ये घेरे हुए हैं। अगर थ्री पॉइंट फोर किलोमीटर एरिया को घेरे हुए हैं तो इसका मतलब बच्चा पार्टी को आराम से समझ में आ रहा है कि ये बहुत ही छोटा है। उत्तर प्रदेश में अगर सबसे छोटा वन्य जीव आवरण की अगर हम बात करते हैं तो सबसे छोटा वन्य जीव बिहार कौन सा है? ललितपुर में है। कौन सा है? महावीर स्वामी वन्यजीव बिहार जिसमें बंदर और मोर पाए जाते हैं। ये आपको क्लियर हो गया, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसमें मैंने टिक कर दिया, इस सब वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप इसे अच्छे से याद करिएगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं अपनी छठे की, यानी कि चंबल वन्य जीव बिहार कब स्थापित किया गया था? उन्नीस सौ उन्यासी में स्थापित किया गया था। ये किसकी सीमा पर है? ये आगरा और इटावा की सीमा पर है। कितने एरिया को घेरे हुए हैं? 635 किलोमीटर स्क्वायर एरिया को, ये वर्ग किलोमीटर के एरिया को घेरे हुए हैं, ठीक है। अब देखो कैमूर वन्य जीव बिहार अठारह सौ उन्नीस सौ बयासी में बनाया गया था। मिर्जापुर और सोनभद्र, यानी कि मिर्जापुर और सोनभद्र की सीमा पर है। ये कितने एरिया घेरे हुए हैं? ये 500 किलोमीटर के एरिया को, किलोमीटर वर्ग किलोमीटर के एरिया को घेरे हुए हैं। इसमें क्या क्या पाया जाता है? इसमें देखो हमारा तेंदुआ है, चीता है, चिकारा है और काला हिरण इसमें पाए जाते हैं। अब बात करते हैं हस्तिनापुर। हस्तिनापुर का जो हमारा वन्य जीव आवरण है, यानी कि वन्य जीव आवरण जो हस्तिनापुर का है वो बहुत बड़े एरिया में फैला हुआ है। क्यों क्यों फैला हुआ है? एक तो हस्तिनापुर है, तो हस्तिनापुर ऑलरेडी मेरठ और हमारा मुजफ्फरनगर, हापुड़ और बिजनौर ये एरिया को ले रहा है। तो ये एरिया कितना हो गया? ये एरिया हमारा बहुत बड़ा बड़ा एरिया हो गया। तो ऑलमोस्ट क्या हो गया, यूपी का सबसे बड़ा वन्य जीव आवरण हमारा कौन सा हो गया? हस्तिनापुर वाला वन्य जीव आवरण हो गया बेटा हमारा बच्चा बाटी है हमारा। ये कब बना था? ये बना था अठारह सौ उन्नीस सौ सॉरी उन्नीस सौ छियासी में बना था। जो इसमें कौन कौन से एरिया आते हैं? इसमें मेरठ आता है, मुजफ्फरनगर आता है, हापुड़ आता है, अमरोहा आता है और बिजनौर आता है। और ये बीस सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर एरिया को घेरे, किलोमीटर वर्ग स्क्वायर के एरिया को ये घेरे हुए हैं, ठीक है। इसमें क्या क्या पाया जाता है? इसमें लकड़बग्घा पाया जाता है, चीतल पाया जाता है और मगरमच्छ इसमें पाए जाते हैं। तो सबसे बड़ा हस्तिनापुर, सबसे छोटा जो है हमारा महावीर स्वामी ललितपुर में, और सबसे बड़ा हमारा हस्तिनापुर, मेरठ, मुजफ्फरनगर, हापुड़, अमरोहा और किसका एरिया घेरे हुए? बिजनौर वाले एरिया को घेरे हुए हैं। ये एकदम क्लियर है। अगर हम रिसेंटली की बात करते हैं, रिसेंटली जो है वो पीलीभीत में वन्यजीव आवरण बनाया गया है। पीलीभीत वन्यजीव 2014 में बनाया गया है। ये किसके लिए? ये टाइगर रिजर्व है, ठीक है। टाइगर, टाइगर रिजर्व के रूप में हम इसको जानते हैं। टी टू वर्ल्ड यानी कि अवार्ड, इसे टी टू अवार्ड भी मिला हुआ है टाइगरों के ऊपर। और कितना एरिया घेरे हुए है ये? ये घेरे हुए है छह सौ दो पॉइंट सेवेंटी नाइन वर्ग किलोमीटर के एरिया को ये घेरे हुए हैं, ठीक है। अब हमारा क्या रह गया? सुहेल देव वन्य जीव रह गया, जो हमारा 1988 में बना था। ये कहाँ पे है? बलरामपुर श्रावस्ती में बना है। एक हमारा सोहागी वरबा वन्य जीव रह गया, उन्नीस सौ सतासी में बना हुआ है महाराजगंज में। और कितना एरिया घेरे हुए है ये? 428 किलोमीटर का एरिया घेरे हुए है। I hope आपको ये छोटी सी नॉलेज जो है वो पसंद आई होगी। अब हम बात करते हैं अपने पक्षी बिहार के बारे में। तो हम देख लेते हैं अपने पक्षी बिहार को, अपने उत्तर प्रदेश के पक्षी विहारों के बारे में, ठीक है। तो चंद्रशेखर आजाद यानी कि चंद्रशेखर आजाद नवाब, नवाबगंज पक्षी विहार उन्नीस सौ चौरासी में स्थापित किए गए थे, कहाँ पे? उन्नाव में। और ये क्या है? उत्तर प्रदेश के सबसे पुराने पक्षी विहारों में से एक है, ठीक है। हमारा सेकंड नंबर पे आता है लाल बहोसी पक्षी विहार। लाल बहोसी पक्षी विहार है हमारे 1988 में बनाए गए थे। कहाँ पे? कन्नौज में है। 80.2.3 किलोमीटर वर्ग स्क्वायर का एरिया ये घेरे हुए हैं। और ये कैसे हैं? सबसे बड़े हैं ये। कैसे हैं ये? सबसे बड़े हैं ये पक्षी विहारों में से सबसे बड़े पक्षी विहार हैं। अब हम बात करते हैं अपने सैंडी पक्षी विहार की, जो 1990 में स्थापित किए गए थे, हरदोई के अंदर हैं और ये तीन किलोमीटर वर्ग के तीन किलोमीटर एरिया को ये घेरे हुए हैं। अब आते हैं बखीरा, यानी कि बखीरा पक्षी विहार 1990 में, कहाँ पे है? बखीरा पक्षी विहार 1990 में संत कबीर नगर में, ठीक है। और 28.94 किलोमीटर एरिया को ये वर्ग किलोमीटर वाले एरिया को ये घेरे हुए हैं। बखीरा कहाँ पे है पक्षी विहार? संत कबीर नगर में पड़ते हैं ये। असमन पक्षी विहार मैनपुरी में है, 1990 में स्थापित किए गए थे और 5.21 किलोमीटर वर्ग के एरिया को ये घेरे हुए हैं। ये क्या है हमारे ये पक्षी विहार हैं उत्तर प्रदेश के अंदर, जिनसे आपके लिए क्वेश्चंस बनना ही बनना है, ठीक है बच्चा पार्टी। अब हम देख लेते हैं ओखला पक्षी विहार हमारा गौतम बुद्ध नगर में है, 1990 में बना था। विजय सागर पक्षी विहार 1990 में, महोबा हमीरपुर। पटना पक्षी विहार 1990 में बने थे, एटा में है और उत्तर प्रदेश के सबसे छोटे ये पक्षी विहारों में से एक है, यानी कि सबसे छोटा पक्षी विहार हमारा कौन सा है? हमारा है कौन सा? पटना पक्षी विहार एटा में है, जो 1.11 किलोमीटर वर्ग किलोमीटर के एरिया को ये घेरे हुए हैं, सबसे छोटे हैं, इंपॉर्टेंट है, आप इनको टिक लगा लीजिएगा। अब क्या है सुरहा सुहराताल पक्षी विहार उन्नीस सौ इक्यानवे में है। ये कहाँ पे, ये कौन से राज्य, ये कौन से है? उत्तर प्रदेश के बलिया में है। और इनका जो अभी जो प्रेजेंट में जो इनका नाम है, जो प्रेजेंट में इनको नाम दिया गया है वो जयप्रकाश नारायण इनका नाम है। पहले ये सुर सुरहाताल पक्षी विहार था, जिसे अब हम जयप्रकाश नारायण के नाम से जानते हैं, ठीक है। अब हमारा सुर, सुर सरोवर पक्षी विहार है, ये हमारा आगरा में है। कब स्थापित हुए सुर सरोवर पक्षी विहार? उन्नीस सौ इक्यानवे में आगरा में 4.110 किलोमीटर वर्ग किलोमीटर के एरिया को घेरे हुए हैं। भीमराव अंबेडकर पक्षी विहार प्रतापगढ़ में है। 2003 में, अगर रिसेंटली पक्षी विहारों की बात करते हैं तो 2003 में भीमराव अंबेडकर पक्षी विहार कहाँ पे स्थापित किए गए हैं? प्रतापगढ़ में। कितना एरिया है? 4.27 वर्ग किलोमीटर के एरिया को ये घेरे हुए हैं। तो I hope ये हमारे क्या है, ये हमारे पक्षी विहार है जो सबसे इंपॉर्टेंट पक्षी विहार है, सबसे छोटे और सबसे बड़े, सबसे पुराना कौन सा है हमारा पक्षी विहार? चंद्रशेखर आजाद, जिनका पुराना नाम क्या था? नवाबगंज पक्षी विहार, उन्नाव में है, सबसे पुराने हैं ये हमारे। और सबसे जो सबसे कितना है जिसका नाम चेंज किया गया है, सुरताल पक्षी विहार, जिसका नाम जयप्रकाश नारायण कर दिया गया है। पटना पक्षी विहार एटा में है जो सबसे छोटे हैं। और रिसेंटली जो प्रतापगढ़ में बनाया गया पक्षी विहार है वो भीमराव अंबेडकर पक्षी विहार है। I hope आपको ये अच्छा लगा होगा। अब हम देख लेते हैं अपनी आर्द्र भूमि को। प्रदेश के, उत्तर प्रदेश के पक्षी विहारों में से अगर बात करते हैं तो चंद्रशेखर आजाद पक्षी विहार, उनका सबसे पुराना नाम नवाबगंज पक्षी विहार उन्नीस सौ चौरासी में उन्नाव में स्थापित किए गए थे, जो उत्तर प्रदेश के सबसे पुराने पक्षी विहारों में से एक है। अगर हम उत्तर प्रदेश के पक्षी विहारों में सबसे बड़े पक्षी विहार की बात करते हैं तो लाल बहोसी पक्षी विहार 1988 में कन्नौज में स्थापित है ये, और इनका जो एरिया है वो eight point two point eight अस्सी पॉइंट टू थ्री किलोमीटर है। ये सबसे बड़े हैं। अगर हम उत्तर प्रदेश के आर्द्र भूमि की बात करते हैं, ठीक है, उत्तर प्रदेश की आर्द्र भूमि की अगर हम बात करते हैं तो ऊपरी गंगा के मैदान यानी कि ऊपरी गंगा को भी लिया गया है। जो ऊपरी गंगा का जो भाग है उसमें नरोरा बुलंदशहर आता है। इसे हमने 2005 में रिजर्व कर दिया था उत्तर प्रदेश में आर्द्र भूमि के रूप में। अब नवाबगंज पक्षी विहार को भी हमने रिजर्व कर दिया है, उन्नाव में आता है। पार्वती आर, आरगा पक्षी विहार ये गोंडा में आता है। ये भी उत्तर प्रदेश में आर्द्र भूमि जो रिजर्व क्षेत्र है, आर्द्र भूमि जो रिजर्व क्षेत्र है उनके हिसाब से इनको दो हजार इनके उनके हिसाब से इनको आर्द्र भूमि क्षेत्र संरक्षित किया गया है। कौन कौन से आते हैं उसमें? पार्वती अर्घा पक्षी विहार गोंडा, समन पक्षी विहार मैनपुरी, समसपुर पक्षी विहार रायबरेली, सैंडी या शैंडी पक्षी विहार हरदोई, सरई नवार इटावा और किठम सुर सरोवर झील यानी कि किठम या सुर सरोवर, सुर सरोवर झील आगरा। ये जो है, ये जो हमारे एरिया हैं वो आर्द्र भूमि के रूप में यूपी के अंदर रिजर्व है। पक्षी विहार बता दिए गए आपको। और वन्य जीव अभयारण्य जो 11 वन्य जीव अभयारण्य है, 11 ही पक्षी विहार है और 8 हमारे आर्द्र रिजर्व भूमि है जो रिजर्व की गई है उत्तर प्रदेश सरकार यानी कि गवर्नमेंट की तरफ से, और जिनसे आपसे क्वेश्चंस बनता ही बनता है। I hope आपको इतनी वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। आगे जो नेक्स्ट वीडियो है वो झीलों के ऊपर आएगी। तब तक के लिए धन्यवाद।